इस वॉइस को आप लोगों ने शायद पहले भी सुना होगा, क्या नहीं सुना? इस वीडियो को तो जरूर देखा होगा, जहां पर दिलराज भाई का इलेक्ट्रिक मैन प्रैंक का पीछे का साइंस को एक्सप्लेन किया था। इस टॉपिक पर मैंने 2 शॉर्ट्स बनाए थे जिनको आप लोगों ने बहुत ही प्यार दिया, तो इसके लिए आप लोगों को दिल से शुक्रिया। फिर आप लोगों के डिमांड पर एक डिटेल वीडियो बनाया था जिसमें 5 लाख से भी ज्यादा व्यू आया है। आप लोग सोच रहे होंगे आज फिर क्या बताना आया हूँ, चलो बताता हूँ। आज के वीडियो में इस प्रैंक के बारे में कुछ ऐसे सच्चाई बताने वाला हूँ जिनको शायद पूरे यूट्यूब पर कोई भी नहीं बताएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। कमेंट सेक्शन में आप लोगों ने बहुत सारे सवाल किए थे जिनको एक वीडियो में कवर करना इम्पॉसिबल है, तो सबसे ज्यादा किया गया सवालों में से 5 सवाल को मैंने चूज किया है जिनके बारे में आप लोगों को जानना बहुत जरूरी है। देखो भाई, लिटरली बताता हूँ, इस डिवाइस को मैंने बहुत बार इस्तेमाल किया है, तो मेरे एक्सपीरियंस को माने इस डिवाइस से आप जितना दूर रहोगे उतना आपके लिए सेफ होगा। क्यों मैं ऐसा बता रहा हूँ, वीडियो के एंड तक आप लोगों को सब कुछ मालूम हो जाएगा। फिर भी आपके अंदर कीड़ा है इस डिवाइस को इस्तेमाल करने का, तो मेरे चैनल पर इस वीडियो को चेकआउट कर लो। नहीं, ये डिवाइस किसी के लिए भी सेफ नहीं है। लड़की अगर इस डिवाइस को इस्तेमाल करती हैं तो ना जानते हुए खुद को और भी रिस्क में डाल देंगी। रीजन आपको थर्ड सवाल से क्लियर हो जाएगा। जी हाँ, दोनों ही अगर शूज पहने रहते हैं तो दोनों में से किसी को भी शॉक नहीं लगेगा। अगर दोनों में से कोई भी एक ग्राउंड से कनेक्टेड कोई भी चीजों को टच भी करता है तो ये डिवाइस दिन में ही चांद दिखा देगा। आप अगर सोच रहे हो इस डिवाइस को बॉडी में कनेक्ट कर लेता हूं और मेरे दोस्त के साथ हैंडशेक करके उसे जोर का झटका दे देता हूं, लेकिन आप गलत हो। ये डिवाइस आपको भी उतना ही झटका देगा जितना कि आपके दोस्त को झटका देगा। इस सवाल का जवाब आप लोगों में से ही एक बंदे ने कमेंट किया था। ये वीडियो स्क्रिप्टेड था क्योंकि मिस्टर इंडियन हैकर ने शूज के नीचे से हाई वोल्टेज दिया है। अगर सामने वाला बंदा शूज नहीं पहनता तो पॉसिबल होता, लेकिन इन्होंने ऑडियंस को पागल बनाया है। मैं ये नहीं कह रहा कि ये पॉसिबल नहीं है, बट तो मिस्टर इंडियन हैकर आप जब इतना व्यूज ले रहे हो तो ऑडियंस को सच्चाई तो बताओ। चलो भाई लोग, आज के लिए इतना ही। इनमें से कोई भी आप लोगों को डाउट हो तो आप लोग कमेंट में पूछ सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सवालों के साथ।